Good morning, RBS MAHAVIDYALAYA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। जैसा कि इसके पहले के हमारा टॉपिक था फैक्टर अफेक्टिंग, ठीक है, factor affecting vibration vibrational frequency, vibrational frequency. इसमें हम लोग क्या देखेंगे, जैसे जो हमारी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी होती है नॉर्मली जो होता है सी एच के लिए आपका जो होता है उनतीस सौ से लगभग अट्ठाईस सौ के आसपास, ठीक है, या फिर तीन हज़ार के आसपास। तो इस पर जो हमारा Hydrogen Bonding का प्रभाव होता है, जैसे आप देखेंगे एल्कोहलिक के केस में, ठीक है, एल्कोहल की जो फ्रीक्वेंसी आती है लगभग छत्तीस सौ से सैंतीस सौ के बीच में होती है, ठीक है। लेकिन जब इसका हाइड्रोजन Hydrogen Bonding जब होती है तो इसमें होता क्या है कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है इससे लोअर हो जाती है, इससे कम हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है कि उसको आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। इसको फैक्टर कौन कौन से प्रभावित करते हैं, इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है, जो नॉर्मल जो फ्रीक्वेंसी पाई जाती है उससे कम क्यों जाती है, तो उसके प्रभावित वाले का प्रभावित करने वाले कारकों को आज हम देखेंगे। पहला आपका है उसी में Hydrogen Bonding, ठीक है। जैसा कि जानते हैं आप, Hydrogen Bonding दो प्रकार की होती है, एक इंटरमालिकुलर होती है, ठीक है, इंटरमालिकुलर, इंटरमालिकुलर क्या हो मतलब कि दो, जब दो अणुओं के बीच में बॉन्डिंग होती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक आपका O H S two O molecule है, ठीक है, ये आपका एक एच टू ओ मालिक्यूल है और एक दूसरा एच टू ओ मालिक्यूल है, ठीक है। जब इन दोनों अणुओं के बीच में जब Hydrogen Bonding होगी तो उसको बोलते हैं इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding. जब आप एक ही अणु के बीच में Hydrogen Bonding होती है तो उसको बोलते हैं इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding, ठीक है। इंट्रामालिकुलर के लिए मान लीजिए एक एरोमेटिक रिंग है, इसके साथ ओ एच है और एक और ओ एच है, ठीक है। जब इन दोनों के बीच में एक Hydrogen Bonding होगी तो उसको बोलते हैं इंट्रामालिकुलर हाइड्रोजन Hydrogen Bonding, ठीक है। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि इंटर, इंटर, हाइड्रो, इंट्रा, इंटर और इंटर Hydrogen Bonding क्या होती है, ठीक है। तो शुरू करते हैं ये Hydrogen Bonding is lower the stretching frequency of both group involve in involve in it and also change the shape of intensity of absorption band, ठीक है। Hydrogen Bonding जब होती है किसी मालिक्यूल में तो उसका जो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी होती है वो कम हो जाती है, और उसका एब्जॉर्प्शन जो इंटेंसिटी होती है और जो उसका पीक होता है ब्रॉड, जो पीक किसी के कुछ इस तरीके से होती है, कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये दोनों जब Hydrogen Bonding होती है तो इसका जो फैक्ट जो अफेक्ट करता है वो पहली बात तो अगर जो फ्रीक्वेंसी जो नॉर्मल होती है, मान लीजिए ओ एच के लिए से बताया था मैंने कि मान लीजिए कुछ तीन हज़ार के आसपास है, ठीक है, मान लीजिए, ठीक है, ये फ्रीक्वेंसी आपके घट के अट्ठाईस सौ हो जाएगी अगर Hydrogen Bonding है तो, ठीक है। और यहाँ पे एक मान लीजिए इसकी जो नॉर्मली इसकी पीक आती थी वो बहुत ब्रॉड आती थी, तो हो सकता है इसका एकदम इंटेंसिटी इसकी पीक हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इन्हीं बातों को बताया जा रहा है कि Hydrogen Bonding के प्रभाव क्या क्या हो सकते हैं। तो Hydrogen Bonding lower the stretching frequency of both group involve in it and also change the shape and intensity of absorption band, ठीक है। Absorption band become more intense and broad on Hydrogen Bonding, ठीक है। जब Hydrogen Bonding होती है तो यहाँ पे दो केसेस होंगे। पहला तो आपका, पहला आपका इसकी लोअर फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, ठीक है। और दूसरे में क्या होगा, इसका जो इसकी इंटेंसिटी होगी वो स्ट्रांग इंटेंसिटी हो जाएगी और जिसका बैंड होगा वो ब्रॉड हो जाएगा, ठीक है, उसका चौड़ा हो जाएगा, कहने का मतलब है इसका जो ब्रॉड कुछ इस तरीके की जो पिक आती है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे ये नॉर्मल देखें इंटेंस है, तो इसी के जो पिक होगी वो कुछ इस तरीके से आएगी, ठीक है, ये ब्रॉड इसका इंटेंसिटी हो जाएगी। और यहाँ पे कहा जाए कि जैसे नॉर्मली जो इंटेंसिटी आती है कुछ अगर देखेंगे तो अगर मान लीजिए है, ठीक, ग्राफ है तो कुछ इसमें छोटी सी आती थी, ठीक है, लेकिन जब Hydrogen Bonding होती है तो ये जो पिक छोटी सी है ये छोटी सी ना होकर बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ही बताया जाता है कि जब Hydrogen Bonding होती है तो उसकी होती है तो उसमें इंटेंसिटी उसकी ज़्यादा हो जाती है, उसका ब्रॉड जो पिक उसका हो जाए ब्रॉड हो जाता है, अब जब बॉन्डिंग का जो ब्रॉड पिक होती है वो ब्रॉड हो जाती है, ठीक है। The strongest, the stronger the hydrogen bonding greater is the absorption shift, ठीक है। जितना ज़्यादा Hydrogen Bonding होगी, मतलब जितना ज़्यादा स्ट्रांग Hydrogen Bonding होगी उतना ही ज़्यादा उसकी फ्रीक्वेंसी लोअर होती है। होता है ऐसा क्यों है, क्योंकि मान लीजिए जब नॉर्मली मान लीजिए एक कुछ इस तरीके से मालिक्यूल है, ठीक है, मान लीजिए एक इस तरीके से कोई मालिक्यूल है, तो यहाँ पे क्या होता है, इन दोनों के बीच में जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्डिंग होती है, जो इसकी लेंथ होती है ये नॉर्मल होती है। मान लीजिए अगर 10 सेंटीमीटर है, मान लीजिए सपोज करें 10 माइक्रोन मान लीजिए, छोटा माइक्रोन होता है, ठीक है, माइक्रोन है। अब मान लीजिए जब इसमें Hydrogen Bonding होती होगी तो इसमें क्या करेगा, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम इसको अपनी तरफ और आकर्षित करने लगता है, तो जिसकी वजह से जो Hydrogen Bonding जो हाइड्रोजन होता है इन दोनों के बीच में खिंच जाता है, तो जो इसकी लेंथ होती है ये बड़ी हो जाती है, ठीक है। ये दोनों जब लेंथ इसकी बड़ी हो जाती है तो इसको तोड़ना आसान होता है। कहने का क्या, क्या मतलब है, जब इसकी लेंथ बड़ी हो जाएगी तो इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता होता है दोनों अणुओं के बीच में वो कम हो जाता है, और इन दोनों को बांड की जो एनर्जी होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसका फोर्स कांस्टेंट जो होता है कि वो कम हो जाता है, ठीक है, फोर्स कांस्टेंट आपका कम हो जाता है और इसकी आपकी फ्रीक्वेंसी भी कम हो जाती है। ये आपका प्रॉपर इसका रीजन हुआ कि Vibrational Frequency कम क्यों होती है। The stronger the hydrogen bond greater is the absorption shift toward the lower wave number than normal value, ठीक है। Generally band due to intramolecular hydrogen bonding are sharp, ठीक है। जब इंट्रामॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding होगी तो वो आपका जो पीक होगी उसकी शार्प होगी, ठीक है। Intermolecular hydrogen bonding gives rise the broad band and these depend on concentration, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आपका आप कुछ इस तरीके से पीक आएगी जब आपकी इंट्रा इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding होगी, ठीक है। इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding क्या होता है कि आपका जो पीक होती है वो ज़्यादा ब्रॉड होती है, जबकि inter intramolecular hydrogen bonding case में आपकी पीक जो होती है वो शार्प होती है, ठीक है।
यहाँ पे दो डिफरेंस देखने देखने को मिला कि आपकी जो इंटरमालिकुलर होगी उसकी पीक हमें ब्रॉड होगी और इंट्रामालिकुलर केस में उसकी जो पीक होगी शार्प होगी, ठीक है। Free O H group of the alcohol and phenol show sharp and strong absorption band in the region छत्तीस सौ पैंतीस नब्बे से छत्तीस सौ पचास सेंटीमीटर माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका फ्री एल्कोहलिक ग्रुप होगा, मान लीजिए कुछ इस तरीके से सी एच टू ओ एच मान लीजिए ग्रुप है, तो यहाँ पर जो ये एल्कोहलिक ग्रुप है और फिनाल जब आपका एरोमेटिक रिंग के साथ ओ एच ग्रुप लगा होता है तो वो फिनाल होता है। तो जब यहाँ पे एरोमेटिक, एरोमेटिक रिंग है या जब मान लीजिए आपका एलिफेटिक एल्कोहल है तो इसके साथ जो आपकी पीक, जो नॉर्मली इसकी पीक आती है ओ एच की, वो छत्तीस सौ से छत्तीस सौ पचास के आसपास इसकी पीक आती है, ठीक है। पैंतीस सौ नब्बे से छत्तीस सौ पचास के बीच में नॉर्मली पीक आती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें, मान लीजिए यहाँ पे अगर देखें, अगर नॉर्मली अगर Hydrogen Bonding ना होती तो इसकी पीक यहाँ पर छत्तीस सौ के आसपास है, ठीक है, ये छत्तीस सौ के आसपास आती है, ठीक है। लेकिन जब ये Hydrogen Bonding है तो यहाँ पे देख रहे हैं ये इसकी पीक आपकी लोअर हो गई, छत्तीस सौ पचास से कम हो गई है। Sharp non hydrogen bonded O H bond are observed only in vapour phases in very dilute solution in non polar solvent or when hydrogen bonding is prevented by steric hindrance, steric hindrance. अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि जो आपका नॉन Hydrogen Bonding होती है, मतलब कहने का मतलब जिससे नॉर्मली तो Hydrogen Bonding होती है, अगर जब Hydrogen Bonding नहीं होती हो तो वो कौन से केसेस होते हैं, ये भी observed in only in vapour phase, ठीक है। आपकी जो नॉन Hydrogen Bonding होगी वो जब गैसीय अवस्था में होगा कोई मालिक्यूल उसी समय होगा, या फिर जो आपका सोल्यूशन हो बहुत डाइल्यूट हो, ठीक है, बहुत डाइल्यूट हो। डाइल्यूट का मतलब क्या है कि इसमें बहुत तनु अम्ल जो तनु होता है ना, वो आप लोगों को हिंदी में बोलते हैं उसको तनु अम्ल होता है। डाइल्यूट मतलब वही है कि बहुत कंसंट्रेशन हो कि बहुत ज़्यादा उसमें पानी ऐड कर दिया गया है तो आपका डाइल्यूट सोल्यूशन हो जाता है। या फिर नॉन पोलर सॉल्वेंट हो और when hydrogen bonding is prevented by steric hindrance, ठीक है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उसमें इतने मालिक्यूल हो गए हों कि वो आपस में कहा जाए एकदम बहुत ज़्यादा क्राउडेड फॉर्म में हो गए हों, ठीक है, वो आपस में होड़ लगी है कि हमें बॉन्डिंग करनी है, हमें बॉन्डिंग करनी है, जिसकी वजह से कोई बॉन्ड कर ही नहीं पाता, तो उस केस में ऐसा ये आपका नॉन Hydrogen Bonding हो सकती है, ठीक है। Pure sample and concentrated solution of alcohol and phenol show broad broad O H stretching bond in the region of तैंतीस सौ सेंटीमीटर, ठीक है। प्योर तैंतीस सौ centimetre due to intermolecular hydrogen bonding, ठीक है। आपने इसके पहले देखा कि जो आपका जो एल्कोहलिक, ठीक है, ये आपका जो ओ एच ग्रुप होता है और जो फिनाल होता है, ठीक है, उसके केस में बताया गया पैंतीस सौ नब्बे से छत्तीस, छत्तीस सौ पचास के आसपास की पीक आती है। लेकिन जब प्योर सैंपल हो, ठीक है, प्योर मतलब एकदम शुद्ध अगर हम लें, शुद्ध अगर फिनाल का सोल्यूशन हो तो उसका जो पीक आती है वो तैंतीस सौ सेंटीमीटर माइनस वन के आसपास आती है।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding होती है, इसलिए, ठीक है। अब कंसंट्रेटेड सोल्यूशन होगा इसके केस में तभी होता है। अब होता क्या है कि मान लीजिए कंसंट्रेटेड सोल्यूशन है तो कंसंट्रेटेड सोल्यूशन जो मालिक्यूल होते हैं वो आपस में पास पास होते हैं, ठीक है। जब पास पास होते हैं तो उनमें आसानी से Hydrogen Bonding हो सकती है और इसको बोलते हैं इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding, क्योंकि जब दो अणुओं के बीच में होती है तो उसको इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding बोलते हैं। और इस केस में इसकी पिक आपकी छत्तीस सौ से घट के तैंतीस सौ सेंटीमीटर के आसपास आ जाती है, ठीक है। अब intermolecular hydrogen bonding weaken weaken O H bond increase the O H bond length, ठीक है। यही बताया गया। इसके पहले जो मैं थोड़ी बहुत समझाया था कि इंटरमालिकुलर और इंट्रामालिकुलर में होता क्या है कि इंटरमालिकुलर जो आपका Hydrogen Bonding जब होती है तो जो ओ एच के बीच में जो इस, जब ओ एच आपका जो मालिक्यूल है, ठीक है, इसके इसके बीच में जो आपका ओ एच है इसकी लेंथ जो होती है Hydrogen Bonding के केस में ये बढ़ जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से इसकी फ्रीक्वेंसी होती है वो लोअर हो जाती है। अब मान लीजिए जब इसकी आपकी बॉन्ड लेंथ बढ़ गई तो जो इसकी स्ट्रेंथ होती है वो घट जाती है, ठीक है। जब स्ट्रेंथ इसकी घट जाती है तो जो आपका वेव फ्रीक्वेंसी होता है वो इसकी घट जाती है, ठीक है। Intramolecular hydrogen bonding is within the same molecule, hence it is not affected by the dilution, ठीक है। अगर मान लीजिए अब कोई मालिक्यूल है उसमें इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding हो रही है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, क्योंकि वो एक ही मालिक्यूल के अंदर अंदर हो रहा है तो उसमें आप कोई भी डाइल्यूट चाहे जितना उस मालिक्यूल उस सैंपल को चाहे जितना डाइल्यूट हम कर लें तो उसमें जो हमारी पिक होती है वो अफेक्ट नहीं होती है, यहाँ पे कहने का मतलब यही है, ठीक है। And so the absorption band is ना आल्सो अनअफेक्टेड, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया कि इंट्रामालिकुलर इंट्रामालिकुलर केस में क्या होता है कि आप चाहे जितना डाइल्यूट कर लीजिए उस, उस सैंपल को, वो आपका जो उसका एब्जॉर्प्शन बैंड होता है वो अफेक्ट नहीं होता, जो उसकी नॉर्मली फ्रीक्वेंसी आती है वही फ्रीक्वेंसी आती है, ठीक है। Thus a compound with intramolecular hydrogen bonding show almost the same O H stretching frequency in the concentrated solution as in the very dilute solution, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, मान लीजिए अगर इंट्रामालिकुलर इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding है तो चाहे वो डाइल्यूट सोल्यूशन हो या फिर कंसंट्रेटेड सोल्यूशन हो, जो उसकी पिक होगी वो आपकी छत्तीस सौ पैंतीस सौ नब्बे से छत्तीस सौ पचास के आसपास ही जाएगी, ठीक है। This means O H stretching value does not change with dilution in the case of intramolecular hydrogen bonding, ठीक है, while the same change in the dilution case intermolecular hydrogen bonding, ठीक है। अब यहाँ क्या बोला जा रहा है, मान लीजिए एक सोल्यूशन लेते हैं हम, कोई भी एक हमने सोल्यूशन लिया, ठीक है। अब इसमें अगर इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding है, इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding है, अगर इसका हम डाइल्यूशन करेंगे तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी होगी, इसकी जो पीक होगी वो चेंज नहीं होगी। लेकिन इन the case of जब मान लीजिए इसमें कोई मालिक्यूल ऐसा है जो आपका इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding Inter hydrogen inter molecular hydrogen bonding है उसमें। तब इसके केस में क्या होगा, क्योंकि इसमें दो अणुओं के मिल के मिलके बना है, जब इसका हम डाइल्यूशन करेंगे तो इसके जो अणु होते हैं वो वापस दूर दूर होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनमें जो एक बॉन्ड बना हुआ होता है इंटर मॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding दो मा-, दो मालिक्यूल के बीच में, वो वीकनेस हो जाता है। जो वीक हो वो उसका मतलब उसमें दोनों के बीच में जो बॉन्ड होता है उसकी जो स्ट्रेंथ होती है वीकनेस उसमें शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से एक ऐसा टाइम आता है कि ये जो Hydrogen Bonding होती है ब्रेक हो जाता है और नॉर्मली आपका फ्री ओ एच मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे, ठीक है, ये आपका ओ एच स्ट्रेचेज बॉन्ड है, आपका ओ एच है ये फिनाल का, ठीक है, ये आपका क्रिसॉल मालिक्यूल है। तो ये कहा जाए ये हाइड्रोजन बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पे है, तो इसकी पिक देख रहे हैं बत्तीस सौ के आसपास है। अगर मान लीजिए इसी को अगर डाइल्यूट हम कर देंगे तो डाइल्यूट अगर कंसनट्रेटेड फॉर्म में अगर है, ये मान लीजिए है अभी, ठीक है, और इसमें इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding है, अगर जब ये इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding है तो इसकी पीक आ रही है लगभग आप देख रहे हैं बत्तीस सौ से बत्तीस सौ के आसपास, ठीक है। सी एच की इसके पहले देखिए हैं, सी एच की हम लोग बताया गया कि आपकी एरोमेटिक जो रिंग होती है उसकी पीक आती है लगभग तीन हज़ार से ऊपर आती है, इकतीस सौ से बत्तीस के बत्तीस सौ के आसपास उसकी आती है। तो बेसिकली हम बताने का तात्पर्य मेरा यही है कि आपका जो Hydrogen Bonding है उसको हमें देखना है, बाकी ये सब चीज़ें आपको बताई जाएंगी भी और अच्छे से जब एरोमेटिक सिस्टम पढ़ेंगे, यहाँ पे एरोमेटिक सिस्टम पढ़ेंगे वेव नंबर के बारे में, ठीक है, फ्रिक्वेंसी पढ़ाएंगे अच्छे से तब। Why does hydrogen bonding lower the absorption frequency? Hydrogen bonding जो होती है, जब यहाँ क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप जो देख रहे हैं कि Hydrogen Bonding की वजह से लोअर फ्रीक्वेंसी क्यों हो जा रही है, तो उसका प्रॉपर यहाँ पर रीजन दिया गया है, on hydrogen bonding the original free O H, ठीक है, जो आपका फ्री ओ एच होता है, bond is lengthen weaken due to the electrostatic attraction between the hydrogen atom of O H of one molecule and oxygen atom of the O H of other molecule, ठीक है। यहाँ पे यही बताया जाता है कि जिससे इससे पहले था कि मान लीजिए दो मालिक्यूल हैं, उनके बीच आपका ऑक्सीजन है, ये आपका कुछ इस तरीके से होगा हाइड्रोजन, ठीक है। अब दो अणुओं के बीच में देखें, ये आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, ये भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, इन दोनों के बीच में ये बेचारा पिस रहा है, कहा जाए तो सीधी सी बात है कि ये मतलब ये सोचा है हम इधर जाएं, ये सोचा है इधर जाएं, इसलिए दोनों आपस में फोर्स लगाते हैं और इसका जो बॉन्ड होता है और वीकनेस इसमें जो होता है वीकनेस इसमें हो जाती है और इसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, ठीक है, यहाँ पे ही बताया गया है। और दूसरा इसका रीजन होता है एक रिजोनेटिंग, ठीक है, रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है कि आपका जो पी कैरेक्टर होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपके Hydrogen Bonding रिजोनेंस जो होता है, रिजोनेंस में क्या होता है कि आपका पी कैरेक्टर बढ़ जाता है, जिसमें आपका हाइब्रिडेशन जो होता है S P three S P two होता है, तो जब आपकी रिजोनेंस रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर जब बनता है तो उसमें आपका पी कैरेक्टर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इसकी वेव नंबर आपके घट जाते हैं, ठीक है।
Distinction between inter and intramolecular hydrogen bonding, ठीक है। मान लीजिए अगर हम स्पेक्ट्रा एनालिसिस कर रहे हैं तो उसमें कैसे डिफाइन करेंगे कि ये आपका जो पीक है वो इंटरमालिकुलर क्या है कि इंटरमालिकुलर है, तो इसके बारे में देखते हैं अभी हम। In very dilute solution in non polar solvent, ठीक है, intramolecular distance are too large to form inter intermolecular hydrogen bonding, ठीक है। यहाँ क्या बताया जाता है कि जब बहुत ज़्यादा डाइल्यूट सोल्यूशन होता है, जो उसके मालिक्यूल होते हैं बहुत ज़्यादा दूरी दूरी होते हैं, जिसकी वजह से एक इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding नहीं फॉर्म कर पाते हैं। On other hand in pure liquid solid और concentrated solution the molecule are closer to form intermolecular hydrogen bonding, thus intermolecular hydrogen bonding bonding is concentration dependent, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया जाता है कि अगर इंटरमालिकुलर Hydrogen Bonding है तो बेसिकली वो कंसंट्रेशन सोल्यूशन, जब उसका कंसंट्रेटेड सोल्यूशन होगा तभी हो सकता है, अदरवाइज वो नहीं हो सकता, ठीक है। On dilution with non polar solvent intermolecular hydrogen bonding are broken, hence there is decrease in intensity and disappearance of hydrogen bond and OH bond, ठीक है, OH band and increase in intensity disappearance of free OH stretching absorption, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, मान लीजिए आपने यहाँ बताया गया कि आपका कोई कंसनट्रेटेड कंसनट्रेटेड सोल्यूशन है, उसमें क्या हुआ कि Hydrogen Bonding है, जब उसका हम डाइल्यूशन कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि उसका जो जब डाइल्यूशन कर रहे हैं तो जिसमें जो इंटर मालिकुलर Hydrogen Bonding है वो बेसिकली आपकी ब्रेक हो जा रही है, ठीक है, उसका जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाता है, जिसकी वजह से आपका फ्री ओ एच बनता है, ठीक है, जो आपका फ्री ओ एच बनता है। और इसमें क्या होता है कि जब Hydrogen Bonding ब्रेक हो रही है तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी होती है जो पहले घटी थी वो वापस बढ़ के जो नॉर्मली ओ एच की फ्रीक्वेंसी होती है उसमें कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। इंटर जबकि देखते हैं intramolecular hydrogen bonding is within the same molecule, hence it is not affected by dilution, ठीक है, and so absorption band is also unaffected. अब यहाँ क्या बताया जा रहा है कि इंट्रामालिकुलर Hydrogen Bonding केस में क्या होता है कि जो आपका मालिक्यूल होता है वो उसको जो Hydrogen Bonding होती है वो एक ही मालिक्यूल के बीच में होती है, जिसकी वजह से आप चाहे जितना सोल्यूशन डाइल्यूट कीजिए उसका आपका कोई इस पर एब्जॉर्प्शन बैंड पे उसका फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Thus a compound with intramolecular hydrogen bonding is so the same OH same OH stretching frequency in the concentrated solution as in very dilute solution, ठीक है। इसलिए आप चाहे डाइल्यूट सोल्यूशन लीजिए चाहे चाहे कंसंट्रेटेड सोल्यूशन लीजिए, जो आपका inter intra molecular hydrogen bonding होगी उसमें उस, उसकी जो पीक होगी वो सेम होगी, ठीक है। This mean OH stretching frequency does not change with the dilution in the case of inter intramolecular hydrogen bonding, while the same change with dilution in the case of intermolecular hydrogen bonding. Basically यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि आपका जो इंट्रा मालिकुलर होता है, आप उसको चाहे कंसंट्रेटेड सोल्यूशन है, अगर उसको डाइल्यूट हम डाइल्यूशन करते हैं तो उसका जो फ्रीक्वेंसी होती है वो चेंज नहीं होती है, ठीक है। आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये आपका फ्री ओ एच रीजन है, Hydrogen Bonding, ठीक है। मान लीजिए ये आपका जो मेन आपका जो सैंपल है प्योर लिक्विड है, ठीक है, तो इसमें देख रहे हैं आपका Hydrogen Bonding इसमें होगी, जब प्योर लिक्विड है वो कंसंट्रेटेड फॉर्म में है तो आपका इसमें Hydrogen Bonding होगी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये Hydrogen Bonding जब है, अब ये Hydrogen Bonding आपकी इंटर मालिकुलर, ठीक है, ये आपकी इंटर मालिकुलर Hydrogen Bonding है।
जब इसमें देख रहे हैं ये आपकी लगभग आपकी बत्तीस सौ से तैंतीस सौ के आसपास इसकी पीक है, ठीक है। अब सेकंड में क्या करते हैं, ये आपका ये जो दिख रहा है यहाँ पे क्या करते हैं, सोल्यूशन को हम अब डाइल्यूट करते हैं, ठीक है। डाइल्यूट करने मतलब पानी पानी उसमें ऐड करते हैं। जब हम इसमें पानी पानी ऐड करते हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं एक फ्री ओ एच का जो छत्तीस सौ के आसपास एक पीक आ रही है, ठीक है। ये छत्तीस सौ के आसपास एक फ्री ओ एच, यहाँ क्या कहने क्या मतलब है, जब इसका डाइल्यूट कर रहे हैं जो इंटर मॉलिक्यूलर जो बॉन्ड थे वो ब्रेक होना शुरू हो गए हैं, कुछ उसमें फ्री फ्री ओ एच जो ग्रुप है वो अवेलेबल है, तो उसकी एक पीक आ रही है लगभग छत्तीस सौ के आसपास, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, अभी तो मान लीजिए बहुत डाइल्यूट नहीं किया सोल्यूशन, तो इसमें कुछ ऐसे मॉलिक्यूल होंगे जिसमें Hydrogen Bonding होगी, तो वहाँ पे एक इसकी एक पीक आ रही है, एक आपकी आ रही है लगभग बत्तीस से तैंतीस तैंतीस सौ के आसपास, ठीक है। अब इसी सोल्यूशन को और डाइल्यूट करते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा अगर डाइल्यूट जो हम कर देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं एक एक फ्री ओ एच आपका बन गया है, इसकी पीक आ रही है आपके छत्तीस सौ के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या बताया गया कि आपका डाइल्यूशन का जो प्रभाव पड़ता है इन जब जो सैंपल है जब उसको डाइल्यूट करते हैं तो इस स्पेक्ट्रा के माध्यम से हम देख सकते हैं कि कौन सा बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं Hydrogen बॉन्ड था, इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्डिंग थी, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ब्रेक होना शुरू होगा। अब यहाँ कुछ डाइल्यूट किए हैं तो वहाँ पे देख रहे हैं कि फ्री ओ एच बन मिल गया है। और जब इस सैंपल को और डाइल्यूट कर देते हैं, देख रहे हैं तो आपका फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप आपको मिल जाता है और जिसकी पीक आती है छत्तीस सौ के आसपास, ठीक है। तो आपने देखा कि Hydrogen Bonding का भी प्रभाव देखा। अब देख लेते हैं Electronegativity का हमारे क्या प्रभाव पड़ता है स्पेक्ट्रा एनालिसिस पे। As the electronegative of of electronegative of bonded atom increases the shortening of bond length occur, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, मान लीजिए कोई मालिक्यूल है, कुछ इस तरीके से कार्बन है और इसके साथ कोई हैलोजन मालिक्यूल लग गया, ठीक है। जब आपका जो कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है जब जुड़ेगा तो इन दोनों के बीच में आपका कार्बन पॉजिटिव होता है और आपका जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है वो निगेटिव होता है। जब इनके बीच की जो दूरी होती है और कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसका जो बॉन्ड लेंथ होता है वो कम होता है और इन अणुओं को तोड़ना आसान नहीं होता है, जिसकी वजह से इसमें इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। जब इसकी स्ट्रेंथ बढ़ती है तो इसकी फ्रीक्वेंसी जो आपकी होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। यहाँ यही बताया जाता है as the electronegative of electronegativity of bonded atom increases, the shortening of bond length occur and the larger force constant leads to increase in vibrational stretching frequency, ठीक है। यहाँ पे वही बताया जाता है कि आपकी जिसको बॉन्ड लेंथ आपकी कम हो गई तो इसका जो फोर्स कांस्टेंट होता है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इसकी वाइब्रेशनल Vibrational स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी जो होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। Again as the electronegativity of the bonded atom change the dipole moment of bond change, ठीक है। अब होता क्या है, जब इसकी आपके इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम इसमें ऐड हुआ, जिसका जो इसका डाइपोल मोमेंट होता है वो भी चेंज हो, जा, हो जाता है, और डाइपोल मोमेंट जब चेंज होता है तो उसकी एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी होती है उसमें भी इसको उसका भी इस पर फर्क पड़ता है। The the absorption intensity is directly proportional to the square of the change in the dipole moment, ठीक है। यहाँ पे कहने का मतलब है कि जैसा जब डाइपोल मोमेंट जितना चेंज होगा उतना ही ज़्यादा आपकी एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी पे भी फर्क पड़ेगा, ठीक है।
देख सकते हैं एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है तो डायपोल मोमेंट का जो स्क्वायर होता है, स्क्वायर होता है, ठीक है। For example the decrease of order electronegativity of carbon, carbon in alkane, ठीक है। अगर हम एल्केन के केस में देखें जो हमारे Electronegativity का आर्डर, Electronegativity का आर्डर होता है वो एल्काइन में सबसे ज़्यादा Electronegativity होती है, तो जिसकी वजह से इसकी हम पिक देखते हैं लगभग आती है तैंतीस सौ के आसपास में, जबकि एल्केन केस में जो सी एच की स्ट्रेचिंग होती है उसकी बता रहा मैं, यहाँ पे देखेंगे आपकी आती है लगभग इकतीस सौ के आसपास से इकतीस सौ तीन हज़ार के आसपास, ठीक है। अब इसकी आती है तीन हज़ार से लगभग उनतीस सौ के आसपास, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि Electronegativity का प्रभाव क्या पड़ रहा है एल्काइन केस में। एल्काइन का जो होता है Electronegativity ज़्यादा होती है, एल्कीन की आपकी कम होती है और एल्केन की उससे भी कम होती है, ठीक है। The C H stretching frequency of these compound are also in the same order, ठीक है। ये आपका देख सकते हैं तैंतीस सौ, तीन हज़ार से इकतीस सौ के आसपास, इसका अट्ठाईस सौ तीन हज़ार, ठीक है। यही मैंने बताया इसको पहले भी। ये आपका Electronegativity का आर्डर है, ठीक है, जो हेलोजन होते हैं लगभग, ठीक है, उनका आर्डर ये आप मान लीजिए फ्लोरीन का Electronegativity आपका ज़्यादा होती है, ऑक्सीजन की ज़्यादा, फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा ज़्यादा होती है, ऑक्सीजन की उससे कम होती है, नाइट्रोजन की उससे कम होती है, कार्बन की उससे कम होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनको अगर हम मान लीजिए किसी मालिक्यूल में जोड़ देते हैं, हाइड्रोजन के साथ जोड़ते हैं, तो इसका जो फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये आपका जब हाइड्रोजन को हाइड्रोजन से जब फ्लोरीन को जोड़ा जाता है तो इसकी हम जो फ्रीक्वेंसी देख रहे हैं इकतालीस सौ के आसपास आ रही है, ठीक है। अगर ऑक्सीजन का देखें हम, इसके Electronegativity क्या होती है, फ्लोरीन से कम होती है, तो यहाँ पे देखेंगे इसकी फ्रीक्वेंसी आपका जो फ्लोरीन जो बॉन्डेड एटम था उससे कम है, आपकी इसकी फ्रीक्वेंसी आ रही है पैंतीस सौ से छत्तीस सौ सेंटीमीटर माइनस वन। और जब यही आपका हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड हो जाता है, क्योंकि हाइड्रोजन के साथ जब बॉन्ड होता है तो इसकी फ्रीक्वेंसी आ रही है तैंतीस सौ चौंतीस सौ सेंटीमीटर के आसपास, ठीक है, सेंटीमीटर माइनस वन के आसपास आ रही है, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं क्योंकि नाइट्रोजन की Electronegativity भी ऑक्सीजन से कम है तो इसकी फ्रीक्वेंसी भी कम हो गई है। अब कार्बन की सबसे कम है तो देख रहे हैं सबसे कम जब फ्रीक्वेंसी होती है वो कार्बन की होती है, ठीक है। तो ये आपके प्रभाव हुए Vibrational Frequency पे Electronegativity का, ठीक है। तो हम नेक्स्ट क्लास में कुछ और टॉपिक ले, लेके आएंगे।